दोस्तों को welcome to Butt Sports TV और पाकिस्तान का स्क्वाड अनाउंस हो गया फॉर the test series जो कि श्रीलंका से खेलनी है पाकिस्तान ने। दो टेस्ट मैचेस पे मुश्तमिल होगी ये सीरीज़ और वर्ल्ड कप से पहले पाकिस्तान के लिए बड़ी अच्छी एक प्रैक्टिस हो जाएगी और टर्निंग विकेट्स आपको पता है इंडिया में भी अगर चेन्नई की पिचेज हैं मैचेस हैं तो बेनिफिशियल होगा। स्क्वाड की बात करता हूँ तो यार दो नए प्लेयर नाम शामिल हुए हैं, मोहम्मद हुरैरा आपने सुना होगा। ये यंगस्टर हैं इमर्जिंग में है और शोएब मलिक के शायद भांजे या भतीजे लगते हैं, लेकिन ये कि अपने टैलेंट के ऊपर बड़ा अच्छा परफॉर्म अभी पाकिस्तान इसे इतना अच्छा नहीं कर सके, लेकिन अच्छे प्लेयर हैं और पाकिस्तान का फ्यूचर है। और आमिर जमाल इस लड़के में भी फड़क है, तेज़ बॉल करता है फ़हीम अशरफ को एकदम से साइड लाइन कर देते हैं, ये भी एक ज़्यादती है, पाकिस्तान में कहीं ना कहीं होती रहती है। खैर स्क्वाड के ऊपर अगर मैं बात करता हूँ तो Hassan Ali का कम बैक हुआ है सबसे पहले। बाकी रिजवान के हवाले से मैंने कहा था कि वो शायद कनाडा उसके लिए जाएं और आपको पता है बेंच पे वो वैसे भी बैठना था, सरफराज ने परफॉर्म इतना किया था अगेंस्ट न्यूजीलैंड, तो अभी यह है कि रिजवान जो है वो बेंच पे ही होंगे और लीग नहीं खेलेंगे। अच्छी बात है, थोड़ा बहुत शायद एक आधा मैच उनको मिल ही जाए, लेकिन मुश्किल है क्योंकि सरफराज ने जितना परफॉर्म किया अभी तक तो उन्हीं को चांस मिलेगा, फर्स्ट प्रायोरिटी वही है। बाकी बाबर आजम कप्तान leading from the front, Aamir Jamal, Abdullah Shafique ने बड़े अच्छे रन किए थे लास्ट टाइम, आपको याद होगा डेढ़ सौ करके मैच जिताया था या बचाया था। और बाबर आजम ने एक मैच में नसीम के साथ पार्टनरशिप लगा के साठ सिक्सटी थ्री रन किए थे और सौ किया था, आपको याद होगा श्रीलंका में ही किया था ये सारा कुछ। फिर मोहम्मद रिजवान हैं, इब्रार ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की अभी तक टेस्ट में खेला है, Hassan Ali हैं, उसने विकटें ली हैं बाहर काउंटी में, रन्स भी कर रहा है, तो पाकिस्तान को एक्सपीरियंस बॉलर भी मिल जाएगा, शाहीन भी खेल रहा है, तो देखते हैं आगे किस तरह से ओडीआई वर्ल्ड कप में क्या Hassan Ali जगह बना पाते हैं। खैर ये तो टेस्ट है, डिफरेंट स्क्वाड है, सीम करते हैं बॉल को। इमामुल हक हैं, हुरैरा है, नया इंक्लूजन है, मोहम्मद नवाज़ को रखा है फिंगर इंजरी के बाद, हालांकि देखा जा सकता था, लाजमी नहीं था मैं समझता हूँ, प्रैक्टिस देखते हैं कितनी है उनकी। नसीम शाह हैं और उसके अलावा हम बात करते हैं तो मोहम्मद अली हैं, नुमान अली हैं, सरफराज अहमद हैं, सलमान अली आगा हैं, सऊद शकील हैं, शाहीन शाह अफरीदी हैं और शान मसूद हैं। अब इसके अंदर अगर हम देखते हैं तो स्क्वाड तो ओके है, गुड टू गो है, लेकिन आप कह सकते हैं कहीं ना कहीं आमिर जमाल की जगह और बाकी जो है फवाद आलम को तो काफ़ी टाइम से ही निगलेक्ट किया हुआ है, तो पाकिस्तान में इस तरह से चीज़ें चलती रहती हैं। खैर क्या इसमें रोना रोना, नए कोच हैं मोर्ने मोर्कल, उमर गुल को साइड पे कर दिया गया है और देखते हैं किस तरह से ये अभी पाकिस्तान टीम के साथ करते हैं। टर्निंग विकेट्स हैं, पाकिस्तान को बड़ा फ़ायदा होने वाला है, आगे देखो वर्ल्ड कप है और इम्तिहान कड़ा होगा पाकिस्तान का, क्योंकि श्रीलंका पिछली बार भी श्रीलंका ने हमें हराया था और प्रभात जयसूर्या जो उनके हैं उन्होंने ऑलरेडी पचास विकटें ले ली है सिर्फ सात आठ टेस्ट मैचेस में। तो पाकिस्तान हमेशा लेफ्ट आर्म रंगाना हेराथ हो या कोई भी हो, तो मुझे याद है कि बड़ी स्ट्रगल किया पाकिस्तान ने। लेकिन यह है कि सरफराज के लिए भी मौका है, इधर देखें आगे वर्ल्ड कप है, शायद यहाँ बहुत अच्छा जो परफॉर्म करता है या बॉलर में अगर कोई ऐसा आमिर जमाल है तो ऑलराउंडर के उस पर लिया जा सकता है आगे वर्ल्ड कप के लिए कंसिडर किया जा सकता है। बाकी ओवरऑल तीन जुलाई को जो है उसमें लगना है आपका कैंप कराची नेशनल स्टेडियम में, जिसमें सारे लड़के आ जाएंगे, इकट्ठे हो जाएंगे। फिर आठ या नौ को टीम रवाना होगी, फिर आगे जाके उधर मैचेस खेलेगी। वेन्यू जो है वो गॉल ही डिसाइडेड है अभी, लेकिन शायद एक मैच कोलंबो में शिफ्ट हो जाए। डेट्स तो अभी फाइनलाइज नहीं है, ये पता है कि जुलाई में है और डेट्स भी डन हो जाएंगी। बाकी ये है कि पाकिस्तान के लिए अच्छी बात है, एक प्रैक्टिस मिल जाएगी और होटल बुकिंग वगैरह जो गॉल की है वो चेंज हो जाएगी, उसका इतना इशू नहीं होता। पाकिस्तान में भी अभी रिसेंट टाइम्स में जो न्यूजीलैंड से मैचेस थे वो चेंज हुए थे, तो इतना वो नहीं है। बाकी प्रैक्टिस अच्छी है पाकिस्तान के लिए बिफोर वर्ल्ड कप। तो एक्साइटिंग सीरीज़ होगी, अभी देखते हैं। काफ़ी क्रिकेट चल रहा है, एशेज़ भी और पाकिस्तान के लिए भी अच्छा है ये।